हेलो दोस्तों, देख रहे हैं चैनल Campus News. दोस्तों, दिल्ली विश्वविद्यालय के स्कूल ऑफ लर्निंग के थर्ड सेमेस्टर और फिफ्थ सेमेस्टर के ऐसे छात्र जिनका जो है नवंबर दिसंबर में open book के माध्यम से जो है ऑनलाइन एग्जाम हुआ था, लेकिन बहुत सारे छात्र जो हैं किसी रीजन की वजह से एग्जाम में हिस्सा नहीं ले पाए थे, तो उसी को लेकर दोबारा से एग्जाम जो है कंडक्ट करवाया जा रहा है। लेकिन बहुत सारे छात्र, चाहे वो थर्ड सेमेस्टर के हो या फिर फिफ्थ सेमेस्टर के हो, जिन्होंने एग्जाम दिया भी था लेकिन एडमिट कार्ड लेट आने की वजह से या फिर जो है उनके डेट शीट में प्रॉब्लम की वजह से उन्होंने जो है एक या दो एग्जाम जो है नहीं दे पाए हैं, तो क्या वो एग्जाम इन सेकेंड फेज़ में जो है दे सकते हैं कि नहीं, आज हम इसके ऊपर में भी चर्चा करने वाले हैं। बाकी अगर आप चैनल पे नए हो, चैनल को SUBSCRIBE कर लीजिएगा, साथ में बेल आइकन को प्रेस करके ऑल का बटन दबा लीजिएगा ताकि DUSOL से रिलेटेड सारा अपडेट हमारे चैनल पे आपको मिलता रहे। तो दोस्तों, थर्ड सेमेस्टर और फिफ्थ सेमेस्टर के दोबारा से जो है सेकंड फेज़ में एग्जाम जो है कंडक्ट करवाया जा रहा है, जिन छात्रों ने नहीं दिया था उनके लिए। लेकिन बहुत सारे छात्र थे जिन्होंने एग्जाम दिया भी था, लेकिन एक या दो सब्जेक्ट में उन्हें जो है एडमिट कार्ड लेट आने की वजह से हो या फिर जो है एग्जाम में कन्फ्यूजन की वजह से हो, जो है यानी कि डेट शीट में जो है अलग अलग एक ही दिन में जो है दो दो शो हो रहा था, तो इसी वजह से एक या फिर दो सब्जेक्ट का उन्होंने जो है एग्जाम नहीं दे पाए थे। तो वो जो है पूछ रहे हैं कि क्या अब जो है हम सेकेंड फेज़ में दोबारा एग्जाम दे पाएंगे या फिर नहीं दे पाएंगे। तो दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि जो भी छात्र है, चाहे वो थर्ड सेमेस्टर के छात्र हो या फिर फिफ्थ सेमेस्टर के छात्र हो, अगर आपने जो है नवंबर दिसंबर में जो है एग्जाम में जो है हिस्सा लिया था, तो अब जो है आपको कोई भी एग्जाम जो है अभी नहीं देना है सेकेंड फेज़ में। ये सिर्फ उन्हीं छात्रों के लिए है जिन्होंने जो है कोई भी एग्जाम जो है नवंबर दिसंबर में नहीं दिया था, ये सिर्फ उनके लिए है। अगर आपने जो है नवंबर दिसंबर में एग्जाम दिया भी था, चाहे आप दो सब्जेक्ट का हो, तीन सब्जेक्ट का हो, तो अब जो है आपको नहीं देना है। जो थर्ड सेमेस्टर के छात्र हैं उनका एक या फिर दो सब्जेक्ट में अगर जो है उन्होंने एग्जाम नहीं दिया है तो उनका जो है अब फिफ्थ सेमेस्टर में होगा, और जो फिफ्थ सेमेस्टर के छात्र हैं उनका जो है सेवन सेमेस्टर में अब जो है एग्जाम लिया जाएगा जिन सब्जेक्ट का छूट गया है। तो अब जो है इंतजार करें। बाकी जिन सब्जेक्ट जिनको लगता है कि हमारा एग्जाम ठीक से नहीं गया था और वो भी चाह रहे हैं कि हम जो है दोबारा से दे दें, तो आपको जो है दोबारा नहीं देना है। और अगर आप दोबारा देते तो हो सकता है कि आपके एग्जाम को जो है यानी कि दोनों समय, समय के आंसर शीट को जो है कैंसिल कर दिया जाए और आपको जो है फेल कर दिया जाए। तो दोबारा आपको जो है नहीं भेजना है, दोबारा जो है एग्जाम में हिस्सा नहीं लेना है। तो उम्मीद है कि आपको जो है पूरा कन्फ्यूजन जो है दूर हो गया होगा। और भी कोई सवाल है या फिर कोई कन्फ्यूजन है तो आप हमें Instagram पे फॉलो करके पूछ सकते हैं, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है। बाकी आज के इस वीडियो में इतना ही, शुक्रिया, धन्यवाद।